बिस्मिल्लायरमानी रहीम असलाम अलेकूम कैसे हैं आप लोग मैं लम्द इल्ला ठीक हूँ अंशालला आप लोग भी जाओं खुश्वाबाद हो आमीन मैं आज लेकर रहें चिकन निगर्स के रेसिबी चिकन लिए में अदा किलो इसमें जाएंगे तीन से चार तीन या चार चेडर चीज़ जाएक है सो ग्राम के ब्रावर नुमक जाएगा हाफ टीपून बाट पेपर जाएगा हाफ टीपून चिकन पौडर जाएगा बंटीपून और लेसर अद्रक का पेज जाएगा बंटीपून इसले तो प्रेशे स्वद्स टूटे बेस सो इसे अच्छा जी तो इसी तरह भी बना सकते हैं है अब ये मैं कोडिंग के लिए तैयारी करही हूं गिर्ट कार्मस ले लिए थोड़े से एक प्लेट में मैंने मैदा ले अफंट लिया अब मैं हातों पे ओओल लगा लेना हलका सा ताके चपके ना बेटर जो हमने त्यार किया है तो आप ट्रेय में रखाएं और अगर आपने फ्रीजर करने तो इसी तरह ट्रेय को औहाएं कर não टो यह चारे को टी करने इससारह करें एधानि प्रीज में और खा के और रहाएं तो आप इसको फ्रीज में ड़र कर देते हैं बिस्मिल्यार्मानीराहिम ये देखें मैंने ओईल गरम कर लिया था आप ओईल अपनी मर्दी से ले सकते हैं जादा या कम मैं बहुत जादा नहीं लिया फ्राइपन में तयार कर रही हूं उनको सारे डाल दियें मैंने चार से पांच मिनट में एक साइट पकाऊंगी और चार से पांच मिनट में दूसरे साइट पकाऊंगी बहुत जादा तेज आँच पे नहीं पकाना वरना जल्दी से इन पे कलर तो आ जाएगा पर अंदर से कच्चे रह जाएगा अगर आपने बिल्कुल बजार जेसा लोक और टेस्ट लाना रहा है तो ये सारी चीज़ आपने डालनी पड़ेंगी जो बहुत मज़े का टेस्ट आया था ये देखें मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह शोपर में करके रखते हैं आप लंच बॉक्स में बच्चों को देदें मेमान आये कोई भी आये चाय के साथ आप खासकतें हैं ये मैंने अपने बेटे की बर्डे फ़े बनाये थो इसके लिए उसके निये क्योंकि मैं जातर कोशीश करती हूँ बच्चों कोई नकी बर्डे पर घर की बनी ऑई चीजे में उनको खिलाती हूँ और वो बहुत खुश होते हैं बच्चे ये देखें बहुत जादा गराम उयल नहीं है देखें आप देख रहे हैं ना बिल्कुल हलकी सी आज पर मैंने बस बना रही हूँ उनको ताकि अच्छी तरह अंदर तक बख जाएं ये देखें मैं आपको इसको तोड़के दिखा रही हूँ पर केमरा फोकस ही नहीं हो रहा था आखिर तक मैं आपको इसी तरह ही दिखाती रहूंगी जो कि मुझे बहुत असी आ रही थी बस जी कभी कभी होता है केमरा बस इस तरह हो जाता है तो वाकी बहुत मज़े के बनेते हैं और जिस तरह हम बजार के लाते हैं न तो बहुत मज़े के बनेते हैं बेटी के रही थी अम्मी दिल कर रहा है बहुत सारे खाऊं और पेट भर के खाऊं आपको पता है इतना मेंगाई हो गई है और बहुत मेंगे मिलते हैं बजार से ये ब्रैंड के जो मिलते हैं तो मैंने सोचे चले हैं आज घर पी बनाके बच्चों को खिलाती हूं बेटे की बर्डे भी थी फ्राइस भी बनायते हैं मैंने बहुत मज़े के बनते हैं ये भी और बने भी थे बहुत मज़े के और ये बनाये थे और निगर्स बनाये थे जब स्कूल से आया था तो मैंने उसको सर्प्राइस दिया था तो वो खुश हो गया था तो आप भी इस तरह बच्चों के लिए बनाती रहा करें तो बच्चे खुश हो जाते हैं इस तरह गिफ्ट से जादा अच्छा गिफ्ट होता है बच्चों के लिए यह देखें मैं दुबारा दिखा रही हूं मुझे हसी आ रही है दुबारा आकिर वक्त तक मैं दिखाती रहूंगी पर केमरा फोकस ही नहीं हो रहा था जिसे बजार में मिलते हैं बिल्कुल वैसी बनेते हैं आपको मेरी वीडियो और मेरी रेसिपी कैसी लगी है मुझे लाजमी बताएगा और ब्रेड ना आप लाजमी सिंपल वाली जो होती है न वो डालिएगा मीठी ने डालिएगा ठीक है चैनले आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरी वीडियो तो लाजमी बताएगा कमेंट्स करके लाफ़ीज वी आमानिल्ला